अध्याय पहला श्लोक सत्र पुर्षों की अपेक्षा स्त्रियों का आहार अर्थार भोजन दो गुना होता है बुद्धी चोगुनी साहस छे गुना और कामवासना आठ गुना होती है आचार ने इस श्लोक द्वारा स्त्री की नई विशिष्टाओं को उजागर किया है स्त्री के ये ऐसे पक्ष हैं जिन पर सामान्य रूप से लोगों की द्रिष्टी नहीं जाती भोजन की आवश्शक्ता स्त्री को पुरुष की आपेक्षा इसलिए जादा है क्योंकि उसे पुरुष की तुलना में शारिरिक कार्य जादा करना पड़ता है यदि इसे प्राचीन संदर्व में भी देखा जाए तो उस समय स्त्रीयों को घर में कई ऐसे छोटे मोटे काम करने होते थे जिन में उर्जा का व्याय होता था आज के परिवेश में भी स्थिती लगबग वही है शारिरिक बनावत उसमें होने वाले परिवर्तन और प्रजनन आदी ऐसे कार्य हैं जिसमें शय हुई उर्जा को प्राब्द करने के लिए श्त्री को अतरीक्त पौस्टिक्ता की आवशक्ता होती है इस सत्य की जानकारी न होने के कारण बल्कि व्यवहार में इसके विपरित आचलन होने के कारण बालिकाओं और इस्तरियों को पुरुषों की अपेक्षा जादा कुपोशन का शिकात होना पड़ता है